हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम पिछले पार्ट को कंटिन्यू करेंगे। जो फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको समझाया था कि Raspberry Pi को सेवन सेगमेंट डिवाइस के साथ अगर कनेक्ट करना है और सेवन सेगमेंट पे हमको अगर काउंटर बनाना है तो उसका थियरी क्या होगा, राइट, उसका कॉन्सेप्ट क्या होगा। ये वाले वीडियो में मैं आपको प्रोग्रामिंग समझाऊंगा। स्क्रीन पे अभी आपको दिख रहा है वो Raspberry Pi में से ही ओपन किया हुआ कोड है, जो कि मैंने थोनी आईडी के अंदर ओपन किया हुआ है। और इस कोड में आपको देखिए, मैं आपको ये कोड अभी एक्सप्लेन करता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थोनी आईडी के एडिटर के अंदर मैंने ओपन किया हुआ है और डायरेक्ट यहीं से मैं रन करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो डिस्प्ले करके जो लिस्ट बनाई हुई है वो हमारी वैल्यूज़ है, जो मैंने अभी आपको समझाया था, राइट, जो मैंने आपको लुकअप टेबल वाला कॉन्सेप्ट समझाया था, उसमें three F zero six zero five B, ठीक है, वो सारी वैल्यू थी, वही वैल्यूज़ इसमें है, राइट। तो ये एक्चुअली लिस्ट है, ठीक है, जो पाइथन में हम लिस्ट डिफाइन करते हैं वो लिस्ट है। इसके हर एक एलिमेंट को हम एक्सेस कर सकते हैं उसके इंडेक्स वैल्यू से, मतलब कि display of zero three F होगा, display of one zero six होगा, display of two five B होगा, ठीक है, इस हिसाब से हम एक्सेस कर सकते हैं। फिर मैंने देखिए पिन्स को आउटपुट में डिफाइन किया है। ये सारी पिन वो है जिसके साथ हमारी सेवन सेगमेंट कनेक्टेड है। तो pin number seven, eleven, thirteen, fifteen, twelve, इसके साथ हमारे सेवन सेगमेंट के कनेक्शन है, ठीक है। तो जो ए बी सी डी था वो यही है, ए सेवन के साथ है, बी इलेवन के साथ है, सी थर्टीन के साथ है, ठीक है। और फर्स्ट दो है वो लाइब्रेरी मैंने इंपोर्ट की हुई है। उसके बाद एक लिस्ट क्रिएट किया हुआ है जिसमें सारी वैल्यूज़ है डिस्प्ले करवाने के लिए। मैं अगेन बताता हूँ, ये लिस्ट डिफाइन किया हुआ है, ये एक टाइप का लुकअप टेबल ही है जिसके अंदर अलग-अलग वैल्यूज़ है। उसके बाद नेक्स्ट सेट वार्निंग फॉल्स कर दी है जिससे वार्निंग नहीं आएगी। और बोर्ड का मोड मैंने बोर्ड मोड में सेट किया है, बीसीएम में नहीं किया है। बोर्ड मोड का मतलब है कि जो जीपीआईओ हो वो पिन नंबर से आइडेंटिफाइड होंगे, ठीक है। उसके बाद सभी पिन को आउटपुट कर दिया है क्योंकि मुझे उस पर कुछ लिखना है। डेफिनेटली सेवन सेगमेंट पे हम लिखेंगे फ्रॉम Raspberry Pi, उसके लिए उसकी डायरेक्शन आउटपुट होना ज़रूरी है।
तो वही डिफाइन की हुई है, ठीक है। उसके बाद एक फंक्शन है पोर्ट करके, ये यूज़र डिफाइंड फंक्शन है, यही इसका मेन पार्ट है। और ये यूज़र डिफाइंड फंक्शन के थ्रू हम अलग अलग वैल्यूज़ लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए पोर्ट फंक्शन है, उसके साथ एक आर्ग्यूमेंट है पिन। वो आर्ग्यूमेंट को लेके जो फंक्शन को कोई कॉल करेंगे हम बाहर से, और वो पिन है उसके अंदर हम डिस्प्ले में से एक एक वैल्यूज़ देंगे, ठीक है। पहले थ्री एफ देंगे, फिर जीरो सिक्स देंगे। Let us assume हमारी फर्स्ट वैल्यू है वो थ्री एफ है। मैंने इस फंक्शन को कॉल करवाया with argument as a three F, मतलब डिस्प्ले का फर्स्ट एलिमेंट। पहली if loop है वो क्या कर रही है देखिए, pin logical end with zero one, मतलब कि जो भी वैल्यू है थ्री एफ, ठीक है, उसको बाइनरी में कैसे लिखते हैं, थ्री एफ को अगर मैं कन्वर्ट करूँ बाइनरी में तो वो होगा सॉरी डबल वन होगा, ठीक है, one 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 one, उसका लॉजिकल एंड ऑपरेशन हो रहा है with zero x zero one, मतलब कि zero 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 one. अगर इस एंडिंग का result equal to equal to zero one आएगा, ठीक है, मतलब कि अगर इन दोनों के लॉजिकल एंडिंग का रिजल्ट जीरो वन आएगा तो वो क्या चेक करेगा कि मेरे नंबर में लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट है वन, वो अगर वन है, लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट जो वन है तो इसका रिजल्ट वन आएगा, अगर ज़ीरो है तो इसका रिजल्ट ज़ीरो आएगा, क्योंकि बाकी सारे नंबर तो वन है। तो ये कंडीशन तभी ट्रू होगी जब मेरे नंबर का लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट वन होगा, और अगर वो वन होगा तो वो पिन नंबर सात मतलब कि सेवन सेगमेंट के ए के ऊपर वन लिख देगा, मतलब वो सेगमेंट ऑन हो जाएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बता रहा हूँ कि मेरे नंबर का लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट वन होगा तो वो फर्स्ट सेगमेंट पे वन लिखेगा, हाई हो जाएगा इन शॉर्ट, ठीक है। और ये थ्री एफ के लिए मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी तो वो वन हो जाएगा जितने भी नंबर में, अगर नहीं होगी तो वो सेगमेंट ऑफ रहेगा, ठीक है। दूसरे में हम क्या चेक कर रहे हैं, दूसरी जो कंडीशन है इफ जो चेक हो रही है वो क्या हो रही है कि अभी हम ज़ीरो टू के साथ एंडिंग करेंगे। अभी देखिए नंबर वही है थ्री एफ, लेकिन वो चेक क्या कर रहा है, सेकेंड लास्ट बिट। अगर सेकेंड लास्ट बिट वन है तो रिजल्ट ज़ीरो टू आएगा। अगर सेकेंड लास्ट बिट हमारे केस में वन है, देखिए मतलब कि वो सेगमेंट भी मुझे ऑन चाहिए, तो अपने आप वो इलेवेंथ पिन मतलब कि बी सेवन सेगमेंट की पिन बी पे वो वन लिखेगा, मतलब कि बी सेगमेंट है उसको वो ऑन कर देगा, जो कि हमको चाहिए भी, ज़ीरो डिस्प्ले करवाना है। वैसे ही नेक्स्ट इफ लूप क्या करेगी, थर्ड बिट को चेक करेगी, ठीक है। और थर्ड बिट को चेक करने का तरीका क्या है, one zero zero and result should be one zero zero, मतलब कि ज़ीरो फोर जो है उसको बाइनरी में ऐसे लिखते हैं। वो थर्ड बिट को चेक करेगा, अगर वो वन है तो वो थर्टीन नंबर वाली पिन मतलब कि सेवन सेगमेंट की सी को वन कर देगा। उसी हिसाब से सारे नंबर एक एक करके जाएंगे। थ्री एफ के लिए जितनी सेगमेंट वन होनी चाहिए वो हो जाएगी, जिससे कि हमको सेवन सेगमेंट पे ज़ीरो दिखेगा। फिर नेक्स्ट नंबर आएगा ज़ीरो सिक्स, उसके लिए जितनी भी सेगमेंट हाई होनी चाहिए वो हो जाएगी ये पोर्ट फंक्शन के थ्रू, जिससे हमको वन दिखेगा। तो इसी हिसाब से ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। और इसके लिए हमने लिस्ट पहले से डिफाइन की हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसका नाम है डिस्प्ले, ठीक है। तो ये देखिए आगे वही है, next fourth bit, then fifth, sixth, seventh and last, जो मतलब last seventh bit, up to seventh bit वो चेक करता रहेगा, हर एक बीट बाय बीट चेक करेगा। और उसके बाद हमने एक इन्फाइनाइट लूप लिखी है, वाइल्ड वन, आप वाइल्ड टू भी लिख सकते हो, ठीक है। और उसके अंदर एक फॉर लूप है, क्योंकि मुझे एक काउंटर चाहिए तो मैंने एक फॉर लूप लिखी है, for x in range ten, मतलब एक्स ज़ीरो से लेकर नाइन तक जाएगा और वो कंटिन्यूस जाएगा क्योंकि वाइल वन के अंदर है। तो बेसिकली टेन टाइप तक इंक्रीमेंट होगा, ज़ीरो से नाइन मतलब टेन टाइम तक इंक्रीमेंट होगा। और हर एक टाइम पे हम क्या कर रहे हैं कि डिस्प्ले के एक एक एलिमेंट को एक्सेस कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखिए display of zero, display of one, और मैंने इसको इंटीजर में टाइप कास्टिंग किया हुआ है सिंपल। तो first time display of zero जाएगा मतलब three F, then display of one जाएगा मतलब ज़ीरो सिक्स, और वो वैल्यू पिन में मिलेगी, पिन जो वेरिएबल डिफाइन किया है, और उसी को मैं एज आर्ग्यूमेंट पास कर रहा हूँ पोर्ट फंक्शन में। हर बार पिन के अंदर डिस्प्ले की एक एक वैल्यू होगी और वो पोर्ट फंक्शन को कॉल करेगी, और पोर्ट फंक्शन क्या करेगा, सेवन सेगमेंट पे वो सेगमेंट ऑन कर देगा। और हर एक डिस्प्ले के बाद हमने एक सेकंड का डिले रखा है। इन बिटवीन मैंने प्रिंट एक्स स्टेटमेंट इसलिए यूज़ किया है कि सॉफ्टवेयर में भी हमको पता चले कि कौन सा नंबर प्रिंट हो रहा है। तो सॉफ्टवेयर में जो नंबर प्रिंट होगा यहाँ पे वही सेवन सेगमेंट पे होगा, ठीक है। तो हम ये रन करेंगे तो हमको यहाँ पे भी नंबर दिखेगा जो कि प्रिंट स्टेटमेंट से आएगा और सेवन सेगमेंट पे भी दिखेगा। अभी मैं इसको कमेंट कर देता हूँ रन करने से पहले।
और अभी हम इसको रन करते हैं सिंपली। अभी खाली आपको सिमुलेशन में आउटपुट दिखेगा। देखिए यहाँ पे नंबर प्रिंट होना स्टार्ट हो गए हैं और अभी सेवन सेगमेंट पे भी जा रहा है, जो मैं अभी आपको नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊंगा। ठीक है, अभी मैं स्टॉप करता हूँ। ये याद रखिएगा मैंने अभी फाइव पे स्टॉप किया, मतलब सेवन सेगमेंट पे भी लास्ट डिजिट फाइव है अभी। मैं अभी आपको हार्डवेयर दिखाता हूँ। फिर से अगर आप स्टार्ट करोगे तो वो ज़ीरो से स्टार्ट होगा। ठीक है, क्योंकि प्रोग्राम पूरा रीसेट हो गया है, अभी ज़ीरो से स्टार्ट होगा, अगेन फॉर लूप ज़ीरो से स्टार्ट होगी तो, और इस हिसाब से आप एग्जीक्यूट कर पाओगे। और ये हर एक सेकेंड पे इंक्रीमेंट हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अभी ये वीडियो पैरेलली रिकॉर्ड किया हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं कनेक्शंस। तो जो हमने प्रोग्राम में लिखा था पिन नंबर सेवन इलेवन, तो उसी के साथ मैंने वायर कनेक्ट किए हुए हैं। ये Raspberry Pi है जिसके साथ वायर कनेक्ट किए हुए हैं, और उसके दूसरा एंड देखिए आप सेवन सेगमेंट के साथ है। ये आपको जो दिख रहा है वो एवीआर डेवलपमेंट बोर्ड है। ठीक है, यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा। सेवन सेगमेंट के लिए चार सेगमेंट है, कीपैड के लिए स्विचेस है, एलईडीज है। तो इंटरफेसिंग के लिए ये बोर्ड सबसे अच्छा ऑप्शन है, जहाँ पे आपको सारे मॉड्यूल्स मिल जाएंगे। तो इसमें से मैंने सेवन सेगमेंट यूज़ किया हुआ है और उसकी पिन यहाँ पे दी हुई है। आप यहाँ पे जहाँ केबल कनेक्टेड है आप देख सकते हैं वहाँ पे ए बी सी डी करके सारी पिन दी हुई है। ठीक है, और चूँकि यहाँ पे चार सेगमेंट है तो हम कोई भी एक सेगमेंट को सिलेक्ट कर सकते हैं उसकी सिलेक्शन पिन पे हाई वोल्ट देके। तो मैंने अभी एक पर्टिकुलर सेगमेंट पे हाई दिया है, मतलब कि वही सेगमेंट ऑन होगी। अगर आप चारों पे हाई दोगे तो आपको चारों पे सेम नंबर दिखेंगे, लेकिन अभी मैंने एक पे दिया हुआ है। और यहाँ पे आप देखिए जैसे ही हम कोड रन करेंगे आपको यहाँ पे दिख, दिखेगा आउटपुट। ठीक है, देखिए स्टार्ट हो गया। ये उसी सिमुलेशन में जो आपको दिखाया वही वीडियो पैरेलल रिकॉर्ड किया हुआ है। देखिए काउंटर इंक्रीमेंट हो रहा है। ठीक है, जीरो के बाद अपने आप रीसेट हो गया। और देखिए फाइव पे स्टॉप भी हो गया, क्योंकि मैंने वहाँ पे फाइव पे स्टॉप किया था तो last value as it is है। अभी फिर से रिस्टार्ट रिस्टार्ट करेंगे तो फिर से ये ज़ीरो से स्टार्ट होगा।
तो इस हिसाब से आप seven segment, single digit seven segment को इंटरफेस कर सकते हैं Raspberry Pi बोर्ड के साथ। मैंने आपको उसके पीछे की थियरी भी बताई और उसका कोड भी आपको एक्सप्लेन किया और हार्डवेयर पे भी परफॉर्म कर, परफॉर्म करके दिखाया। ये काफ़ी सिंपल है, आप ऐसा कोई भी डेवलपमेंट बोर्ड यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप ब्रेडबोर्ड के साथ सिंगल सेवन सेगमेंट को डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं और काफ़ी सिंपल है। जो सेगमेंट आपको ऑन करनी है उस पर आपको हाई वोल्ट देना है, सिंपल। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.